नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। हमारे जो IBPS-AFO के लिए और जो AGRICULTURE के दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, जैसे NFL MT है, NFL MR है, हरियाणा का SADO है, ADO है, मध्य प्रदेश REO, SADO, जितने भी AGRICULTURE कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए जो हमारी MCQ series चल रही है, आज उसका पार्ट नंबर 3 है। तो आइए दे-, आइए और आज हम स्पेशली डिस्कस करने वाले हैं एंटोमोलॉजी। आज का सेशन जो हमारा स्पेशली एंटोमोलॉजी में, और एंटोमोलॉजी के अंदर हम स्पेशली पेस्ट ऑफ राइस हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके जो MCQ हैं, MCQ में जो क्वेश्चन है वो हमारे राइस के पेस्ट हैं। तो एग्जाम में किस तरह से अब पैटर्न चेंज होता है, एग्जाम में अब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते। आप एंटोमोलॉजी के क्वेश्चन देखोगे ना, एंटोमोलॉजी और पैथोलॉजी से जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, आपको किसी पर्टिकुलर पेस्ट या डिजीज का आपको सिम्टम्स दिए जाएँगे। एग्जाम में आप सिम्टम्स दे के क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है ना। आपको सिम्टम्स देंगे, पूछेंगे ये किस डिजीज का या किस इंसेक्ट का सिम्टम्स होता है। तो आइए देखते हैं। चलिए दोस्तों, मेरा नाम है Girraj kirar. अगर आप हमारे चैनल तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों अगर आप IBPS-AFO का एक बार अच्छे से एग्जाम देना चाहते हैं, प्रॉपर वे में तैयारी करना चाहते हैं, तो आप हमारा 8 नवंबर से जो बैच स्टार्ट हुआ आप उसका कोर्स ले सकते हैं। लाइव क्लास जिसमें आपको 1500 में कंप्लीट AGRICULTURE, करंट अफेयर्स, ठीक है, इसके बाद AGRICULTURE की टेस्ट सीरीज, इसके बाद लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड वीडियो और 1 ईयर की वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाला है। तो आप ये ले सकते हैं, ठीक है। या फिर आप 3 मंथ के लिए ये कोर्स ले सकते हैं, जो बेस्ट कोर्स है जिसके अंदर टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल सारी चीज़ आपको मिलने वाली है 3 महीने के लिए। देन इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, IBPS-AFO की टेस्ट सीरीज लेना है या करंट अफेयर्स वीडियो है तो ये भी आप ले सकते हैं एप्लीकेशन के थ्रू। आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज में 75 टेस्ट मिलेंगे 350 के रुपये में। अब हमारे टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम दोनों से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर हम डेली MCQ क्वेश्चन प्रैक्टिस कराते हैं जिससे आपको हेल्प होगी। चलिए आप हमारी एप्ली आप ये सारी चीज़ें कैसे करना है, आपको कुछ परचेस करना है, कोई भी कोर्सेज लेना है, NFL के लिए भी नई बैच स्टार्ट हुई है। अगर आप NFL या हरियाणा ADO SADO की आप कोर्स ले लेना है तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको हमारी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको स्टोर, स्टोर पर जाके आपको कोर्सेस परचेस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ना। क्या है पहला क्वेश्चन है कि यहाँ पर देखते हैं, which one of the following is a monophagous pest of rice. कि हम हिंदी में भी समझेंगे हम, है ना, हर क्वेश्चन को हिंदी में भी समझेंगे कि यहाँ पर पूछा गया कि धान का मोनोफैगस इंसेक्ट जो होता है वो कौन सा है, ठीक है। अब मोनोफैगस पेस्ट का मतलब क्या होता है कि ऐसा कोई इंसेक्ट जो पर्टिकुलर एक ही क्रॉप पर इन्फेस्ट करता है, एक ही फसल को खाता है, इसके अलावा किसी दूसरे फसल को नहीं खाता है, या एक ही क्रॉप को इन्फेस्ट करता है, जो होस्ट होता है वो एक ही होता है, ठीक है ना। जो उसका इंसेक्ट होता है, जो पेस्ट होता है, उसका जो होस्ट प्लांट होता है वो एक ही क्रॉप होती है, उसी को इन्फेक्ट करता है, उसको मोनोफैगस क्या, क्या कहते हैं, मोनोफैगस पेस्ट कहते हैं। अब मोनोफैगस का जो एग्जाम्पल है तो क्या है, येलो स्टेम बोरर जो होता है दोस्तों, येलो स्टेम बोरर राइस का जो क्या है, मोनोफैगस पेस्ट का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब इनके साइंटिफिक नेम आगे अपन डिस्कस करेंगे सभी के, ठीक है।
अब सेकंड क्वेश्चन ये है, एक होता है पोलीफेगस पेस्ट, एक क्या होता है पोलीफेगस। पोलीफेगस मतलब attack more than one crop, एक दो तीन चार ऐसे बहुत सारी क्रॉप्स पर अटैक करता है, उसको क्या बोलते हैं हम, पोलीफेगस पेस्ट कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्रॉप क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर का, यहाँ पर क्या है, डेड हार्ट और व्हाइट ईयर्स। आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि राइस के अंदर डेड हार्ट फॉर्मेशन और व्हाइट ईयर्स नाम के जो सिम्टम्स होते हैं राइस के अंदर, ये किस इंसेक्ट के कारण होते हैं। ठीक है, डेड हार्ट्स होते हैं, लीव्स के छोटे छोटे होल्स बन जाते हैं लीव्स के अंदर। ठीक है, और राइस जो है अपने क्या कहते हैं, व्हीट जो होता है ईयर वगैरह, वो व्हाइट ईयर्स है ना, पूरा व्हाइट कलर की पैनिकल जो राइस ईयर होता है व्हाइट हो जाता है पूरा। ये किस इंसेक्ट के कारण होते हैं, किस इंसेक्ट के इन्फेस्टेशन के कारण होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वो है स्क्राइगोफेगा इंसर्टुला, है ना, स्क्राइगोफेगा इंसर्टुला है ना, जो अपना येलो स्टेम बोरर है ना, येलो स्टेम बोरर जो होता है, येलो स्टेम बोरर, ठीक है, येलो स्टेम बोरर जो होता है, ठीक है, उसके सिम्टम्स होते हैं, याद रखना, dead heart and white ears. ठीक है, डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा, ये राइस हिस्पा का साइंटिफिक नाम होता है, राइस हिस्पा का साइंटिफिक नाम है। ठीक है, इसके बाद ये होता है लीफ फोल्डर, क्या होता है, लीफ फोल्डर। ठीक है, इसके बाद निम्फुला डिपंक्टेलिस, ये होता है केस बोर्म, याद रखना, अपन ने साइंटिफिक नाम ये डिस्कस कर लिए। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third. Question number third क्या है, सिल्वरी सूट एंड, ठीक है, एग्जाम में पूछेंगे सिल्वरी सूट, ठीक है, एग्जाम में ये बहुत आता है, ओनियन लीफ एंड सिल्वर, अगर यहाँ पर सिल्वर सूट एंड आएगा एक ओनियन लीफ, एक सिम्टम्स और होता है इसके अंदर ओनियन लीफ, कि राइस का जो प्लांट होता है उसके अंदर सिल्वर सूट ओनियन लीफ, जो प्लांट जो होता है वो ओनियन की लीव्स की तरह हो जाता है, ये किस इंसेक्ट के इन्फेस्टेशन के कारण ऐसा होता है? तो ये होता है राइस, ठीक है, गोल मिर्च के ओरसिलिया ओराइजी, है ना, ओरसिलिया ओराइजी जो होता है दोस्तों, ठीक है, राइस गोल मिर्च जिसको हम कहते हैं, राइस गोल मिर्च, तो राइस गोल मिर्च का साइंटिफिक नाम होता है ओरसिलिया ओराइजी। उसके इन्फेस्टेशन के कारण जो सिम्टम्स होते हैं राइस प्लांट के अंदर वो कैसे होते हैं, silver sheet and onion leaf. Clear है, तो इंपॉर्टेंट पेस्ट है, इंपॉर्टेंट एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, तो याद रखेंगे आप, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला है fourth, the white parallel streaks along the leaf axis in rice leaves due to. यहां पर क्वेश्चन है कि राइस के जो प्लांट होता है white parallel streaks along the leaf axis, कि जो पत्ती होती है उसमें व्हाइट कलर की ऐसी लाइनिंग बन जाती है, किस इंसेक्ट के कारण ऐसा होता है? ठीक है, यहाँ पर है स्प्राइगन, ये लीफ फोल्डर है, निफुला डिपंक्टेलिस है और डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा है। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो अपना आंसर है, करेक्ट आंसर है, वो है डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा, राइस हिस्पा। ठीक है, राइस हिस्पा जो होता है दोस्तों, राइस हिस्पा, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है राइस हिस्पा के सिम्टम्स होते हैं कि white parallel streaks along the leaf axis. चलिए Question number five, cut leaf bit, ठीक है, cut leaf bit floating in waters is a characteristic symptoms of, ठीक है, क्या होता है कि राइस के प्लांट में पत्ती को कट कर देता है, पत्ती पानी में फ्लोट करती है, ये किस इंसेक्ट के कारण ऐसा होता है? तो ये केस वॉर्म के कारण होता है। किसके कारण? ये केस वॉर्म के कारण, याद रखना न्यूफुला डिपंक्टेलिस जो होता है केस वॉर्म, उसके सिम्टम्स होते हैं cut leaf bit floating in water. Clear है? तो पांचवे का जो करेक्ट आंसर होता है वो क्या है? केस वॉर्म। आपको समझ आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अपना है अगला सिक्स, क्या है कि marginal rolling in rice seedling, marginal rolling in rice seedling is damage, कि राइस के अंदर जो पत्ती होती है किनारों से मुड़ जाती है, रोलिंग है ना, पत्ती है वो क्या होती है किनारों से मुड़ जाती है। Marginal rolling in rice seedling मतलब पत्ती जो है किनारों से ऐसे मुड़ जाती है। तो ऐसे किस इंसेक्ट के कारण होता है? तो जो सकिंग पेस्ट होता है ना, थ्रिप्स, राइस के अंदर थ्रिप्स ही होता है, स्टर्निच्यूटो थ्रिप्स, ये जो थ्रिप्स होता है, ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, राइस थ्रिप्स के कारण ये सिम्टम्स होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, individual rice grains becomes white and chaffy, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है ना, कि राइस के अंदर जो क्या कहते हैं, राइस के अंदर याद रखना कि इंडिविजुअल जो ग्रेन्स होते हैं व्हाइट हो जाते हैं, चाफी पतले पतले से हो जाते हैं ना, ये क्योंकि क्या होता है जो गंदी बग होती है ना, गंदी बग, गंदी बग मिल्किंग स्टेज पर क्या करती है, अटैक करती है ना, गंदी बग क्या होती है मिल्किंग स्टेज पर अटैक करती है, तो मिल्किंग स्टेज पर अटैक करती है तो क्या होती है, जो मिल्क सेल्स है वो तो उसको सक कर लेती है, तो ग्रेन प्रॉपर डेवलप नहीं होता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं chaffy grain, white and chaffy grain. ये किसके कारण होता है, राइस गंदी बग के कारण होता है। ये किसके कारण होता है, ठीक है, राइस गंदी बग के कारण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ, increased silica content affect the mandibular development of, कि भाई राइस के अंदर जो सीड है ना, सिलिका कंटेंट जो है, अगर स्टेम जो होता है ना, राइस स्टेम में सिलिका कंटेंट बहुत ज्यादा, आपने पढ़ा भी होगा एग्रोनॉमी के अंदर कि राइस के लिए सिलिका इंपॉर्टेंट है, तो सिलिका कंटेंट जब क्या बढ़ता है तो किस इंसेक्ट में सिलिका अगर ज्यादा है राइस के प्लांट में तो किस इंसेक्ट में एडवर्स इफेक्ट डालता है कि उसमें मैंडिबुलर जो ग्लैंड्स होती हैं प्रॉपर मैंडिबुलर टीथ है उसके अंदर वो प्रॉपर बन नहीं पाते हैं, मैंडिबुलर टीथ जो है, ये आ रहा है समझ में, तो जो इंसेक्ट का माउथ पार्ट का एक पार्ट होता है मैंडिबुलर, वो प्रॉपर डेवलप नहीं हो पाता है अगर सिलिका कंटेंट राइस में ज्यादा होता है तो। लीफ फोल्डर, किसमें, लीफ फोल्डर इसका करेक्ट आंसर है। Question number nine, question number nine क्या है, which one of the following is not correctly match, कि भाई नॉट करेक्टली मैच कौन सा है ना, तो यहाँ पर है इन्फेक्टेड लीव्स टर्न ब्राउन, ठीक है, ग्रीन लीफ ऊपर इसमें हो जाता है बिल्कुल, ठीक है, bloody odour in rice during the milky stage, गंदी बग, बिल्कुल राइस गंदी बग नाम तो ट्राइफिनाइल मेथाइल अमाइन के कारण क्या होती है, उसके कारण एक गंदी बदबू आती है, ठीक है ना।
ट्राईमेथाइल एमाइन के कारण क्या आती है, गंदी बदबू आती है। आपको पता है कि गंदी बदबू जो होती है उस फील्ड में जब इन्फेक्शन हो जाता है तो क्या आती है, एक अनप्लीजेंट स्मेल भी आती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके बाद nibbling of rice ear head, क्या जो ग्रास होपर होता है, राइस ग्रास होपर जो होता है हेरियोग्लाइपस बनियान, उसके इन्फेस्टेशन से क्या होता है कि जो राइस के सीड होते हैं उसके अंदर क्या होता है, कुतर दिए जाते हैं, छोटे छोटे टुकड़े होते हैं ना, तो उसको निबलिंग कहते हैं हम, तो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर एक फोर्थ आंसर इनकरेक्ट है। अभी हमने पढ़ा था कि कट लीफ विद फ्लोटिंग, ये क्या है, केस वॉर्म से है ना, ये किसका सिम्टम्स थे, केस वॉर्म के सिम्टम्स थे। Question number ten, question number ten क्या है, alternate wetting and drying of paddy fields is done of the management. ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आया है कि किस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए व्हीट फील्ड में अल्टरनेट ड्राइंग और वेटिंग हमको करना चाहिए, उसको गीला सूखा करना चाहिए। तो राइस का जो ब्राउन प्लांट होपर होता है, ठीक है, ब्राउन प्लांट होपर होता है, उसको कंट्रोल कर, नीला पर्वत लोगेंस जो होता है उसको कंट्रोल करने के लिए अल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग हमको करना चाहिए, ठीक है, याद रखना आप, मोस्ट इंपोर्टेंट है। Question number eleven, question number eleven क्या है, याद रखना आप। एले क्रॉपिंग, ये भी exam, alley cropping is cultural practice for the management, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। मतलब कि राइस फील्ड में जब हम कल्टीवेशन करते हैं तो हम क्या करते हैं, कुछ रो है ना, तीन मीटर के बाद हमको है ना थर्टी सेंटीमीटर का क्या करना है, गली छोड़ देना है, है ना। क्या है कि तीन मीटर जो है, तीन मीटर तक राइस है, ठीक है, राइस की अलग अलग रो है, ठीक है, तीन, तीन मीटर के बाद हमको थर्टी सेंटीमीटर की एक गली यहाँ पर छोड़ देना है, एले पैसेज हमको बनाना है। तो ये किस इंसेक्ट के कंट्रोल, मतलब वाइड स्पेसिंग, ठीक है, रो के बीच हमको थोड़ा स्पेस बढ़ा देना है प्रॉपर एरिएशन के लिए। इसका मतलब ये है, क्या पूछना चाह रहा है ये कि किस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, रो के बीच में थोड़ा स्पेस ज्यादा होना चाहिए, है ना, तो किसके, ब्राउन प्लांट होपर को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। ये दोनों इंपॉर्टेंट है। चलिए question number twelve, passing of rope over the crop helps to manage, ठीक है, passing of rope over the crop, ठीक है, किस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए हम जो क्रॉप होती है ना उसके ऊपर से रस्सी गुजारते हैं ना, क्या होता है कि एक जो पर्सन होता है इधर खड़ा होता है, एक पर्सन इधर खड़ा होता है, ठीक है, दोनों रस्सी को पकड़ते हैं, ठीक है, एक पर इधर पकड़ेगा, एक इधर पकड़ेगा और क्रॉप फील्ड के ऊपर चलेंगे वो, है ना, फील्ड के ऊपर चलेंगे। तो क्या होता है फिर, बात समझना, इससे अगर यहाँ पर इंसेक्ट के ऊपर, यहाँ पर, यहाँ पर इंसेक्ट अगर पत्तियों पर बैठा हो तो नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो किस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए ये हम करते हैं, तो राइस केस वॉर्म को कंट्रोल करने के लिए, किसके लिए, राइस केस वॉर्म जो होता है उसको कंट्रोल करने के लिए काम करते हैं ना, कि यहाँ पर रस्सी गुजारी जाती है जिससे इंसेक्ट जो केस वॉर्म होता है वो नीचे गिर जाता है पानी में, ठीक है। चलिए अगला है थर्टीन क्वेश्चन क्या है, एनराइज है ना, clipping of tip seedling before transplanting is done in, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि येलो स्टेम बोरर के अपन जब प्लांटिंग करते हैं तो क्या करते हैं कि जो ट्रांसप्लांटिंग से पहले पत्तियों के किनारे कट कर देते हैं। अगर एग जो है पत्तियों के किनारों पर क्या होता है, लीफ पर आपको मिलेंगे एग्स वगैरह, तो यहाँ पर क्लिपिंग ऑफ लीफ टिप्स है ना, तो राइस की येलो स्टेम बोरर जो होता है, येलो स्टेम बोरर, ठीक है, तो उसके मैनेजमेंट का ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है येलो स्टेम बोरर का, ठीक है, क्लिपिंग ऑफ लीफ टिप्स। चलिए इसके बाद अगला पॉइंट है ठीक है, Platygaster oryzae is the larval parasitoid of, तो ये किसका होता है? गोल मिर्च का, है ना, याद रखना गोल मिर्च का लार्वल पैरासिटोइड होता है प्लेटिगैस्टर और, है ना, ओराइजी। इसके बाद है release of egg parasitoid Trichogramma japonica is done for the management. ठीक है, याद रखना Trichogramma japonica is the egg parasitoid for the control of yellow stem borer. किसको कंट्रोल करने के लिए? येलो स्टेम बोरर को कंट्रोल करने के लिए हम एग पैरासिटोइड ट्राइकोग्रामा जपोनिका का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, in paddy the elongation of leaf sheath when infested by gall midge is due to the chemical. ठीक है, कि आपने पढ़ा ना कि गोल मिर्च हमने पढ़ा था अभी क्या होता है, silver shoot and onion leaf पढ़ा था अभी हमने, क्या पढ़ा था? Silver shoot and onion leaf, silver shoot and onion leaf, onion leaf, ठीक है, is due to, is due to किसके कारण होता है ये? ये होता है भाई गोल मिर्च के कारण। वो गोल मिर्च में जो इन्फेस्टेशन होता है, ये, ये जो सिम्टम्स होते हैं किस केमिकल के कारण होते हैं? तो केमिकल का नाम होता है सिसिडोजन, याद रखना सिसिडोजन क्या केमिकल का नाम होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 17 क्या है? येलो स्टेम बोरर हाइबरनेट्स, ठीक है, येलो स्टेम बोरर जो होता है hibernates in the form of larva, ठीक है, इन स्टेम स्टेबल्स, याद रखना स्टेम स्टेबल्स के अंदर क्या होता है, ये हाइबरनेट्स होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में डायरेक्ट पूछा गया है। Question number 18, question number the holes at the base of sorghum peduncles is due to, ठीक है, कि सोरगम का जो बेस होता है, स्टेम का बेस होता है, उसमें कौन होल्स बना देता है, बेस ऑफ द पेडिंकल्स, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होता है स्टेम बोरर चिलो पार्टेलस, ठीक है, स्टेम बोरर चिलो पार्टेलस, ये मेज स्टेम बोरर भी होता है और सोरगम स्टेम बोरर भी होता है चिलो पार्टेलस। चलिए क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 है which one of the following is not correctly matched. भाई कौन सा नॉट करेक्टली मैच्ड है, ठीक है ना, तो not correctly matched ear head bug chaffeensis, ठीक है, stem borer pin holes on the whole, sorghum midge maggots on the, और सूट बग, ठीक है, तो यहाँ पर ये, यहाँ पर नॉट करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर क्या है 19 का करेक्ट आंसर है भाई सूट बग, है ना, क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर सूट बग, ये रेडनिंग ऑफ मिड्रिब इससे नहीं होता ना। चलिए क्वेश्चन नंबर, ठीक है ना, question number 20, which one of the following is not correctly matched, not correctly matched आपको बताना है ना। तो देखो डेड हेड्स और रेडनिंग ऑफ द मिड्रिब, ये लगा ना अभी रेडनिंग ऑफ द मिड्रिब, ये किससे होता है, तो सोरगम स्टेम बोरर से होता है। डेड हेड्स और reddening of the sorghum midrib किससे होता है, सोरगम स्टेम बोरर चिलो पार्टेलस से होता है, ठीक है। प्यूपा, ठीक है, केस प्रोड्यूसिंग बिटवीन ग्लूम्स, ये सोरगम मिड्ज जो होता है उसके कारण। Reddening of lower leaves with silken webs, ये सोरगम माइट बिल्कुल करेक्ट है। चाफीनेस, चाफीनेस अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, किसके कारण था, देखो आप पिछली स्लाइड में पिछले क्वेश्चन में आप देखेंगे, chaffiness is due to the ear head bug, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पर ईयर हेड बग होता तो करेक्ट आंसर होता, लेकिन यहाँ पर आर्मी मोर में तो क्या होगा, नोट करेक्टली मैच्ड हो गया। क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, question number 21, 21, the shoot fly females lay eggs elongated cigar shaped eggs singly on. भाई सोरगम सूट फ्लाई जो होता है, मेजर पेस्ट होता है सोरगम का ना, एथेरिगोना सुकाटा, वो सिगार शेप्ड अंडे जो देती है कहां पर देती है? The under surface of the leaves parallel to the midrib. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर क्या है ये? ठीक है, question number 22, which one of the following is used for the management of shoot fly in sorghum. ठीक है, सोरगम सूट फ्लाई को कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं? अर्ली सोइंग करना, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। हाई सीड रेट, ठीक है, fish meal trap correct answer है। एप्लीकेशन ऑफ ग्रेनुलर इंसेक्टिसाइड बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आंसर क्या है? ऑल ऑफ दी, सारे के सारे मेथड हम फॉलो करते हैं। क्वेश्चन नंबर है 23, which insect feeds on silk and developing cobs of maize. ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा। बोले सर ये कैसे आंसर हो गया हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा? बोले ये तो कॉटन का पेस्ट है, अमेरिकन बॉलवर्म है, और आप कह रहे हो मेज का पेस्ट है। तो ये मेज का न्यू इमर्जिंग पेस्ट है, याद रखना, मेज कॉर्न बोरर, ठीक है, मेज का जो कॉर्न बोरर है, मक्का का एक नया इंसेक्ट है, ठीक है, इमर्जिंग पेस्ट है मेज कॉर्न बोरर। वो क्या करता है, कॉर्न के अंदर सिल्क को फीड करता है, कोप को फीड करता है, ठीक है, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा इसका नाम है। चलिए question number 24, which one of the following are the pest of wheat. तो भाई व्हीट का पेस्ट तो aphid, yes wheat aphid pest होता है, मैक्रो है ना, आपने होगा मैक्रोफिना मिसकैंथी, इसका टर्माइट, ठीक है, ओडोंटोटर्मस ओबेसास, स्टेम बोरर। क्या व्हीट के अंदर स्टेम बोरर होता है? Pink stem borer, pink borer होता है ना, व्हीट के अंदर पिंक बोरर होता है। कौन सा होता है? पिंक बोरर, सिस्मिया इन्फ्रेंस, उसका नाम होता है सिस्मिया इन्फ्रेंस। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या? ऑल ऑफ दिस, सभी भाई इंसेक्ट के पेस्ट है ना, सभी किसके हैं? तो आंसर गेहूं के कीट है। क्वेश्चन नंबर 25 है कि dead heads in the wheat central shoot is, कि गेहूं के अंदर जो डेड हेड का जो फॉर्मेशन होता है वो किसके कारण होता है? तो व्हीट के अंदर जो सेंट्रल शूट बनता है वो किसके कारण बनता है दोस्तों? स्टेम बोरर। किसके कारण होता है? स्टेम बोरर के कारण ये होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 26, dead heads and chaffy ears head in ragi, ठीक है ना, यहाँ पर है dead heads in chaffy ear head in ragi, ठीक है, इज ड्यू टू, किसके कारण होता है? तो ये भी स्टेम बोरर के कारण होता है, इसमें भी स्टेम बोरर के कारण होता है। अधिकतर जो डेड हेड का फॉर्मेशन होता है ना वो स्टेम बोरर से ही होता है। अधिकतर आपको कोई आंसर नहीं आना तो बोरर लगा देना आंसर, डेड हेड यहाँ देखिए वहां बोरर आपको आंसर लगा देना है, ठीक है, अधिकतर ऐसा ही होता है। ग्राउंडनट ब्रूचिड्स अटैक्स, तो ग्राउंडनट ब्रूचिड नाम का एक इंसेक्ट होता है, ये एक बीटल होता है, ठीक है, ये ग्राउंडनट में तो कर्नेल और पोट्स दोनों पर अटैक करते हो, जहां पर करेक्ट आंसर है भाई A and B. Question number 28, पिन हेड साइज्ड हो, है ना, bore hole near the septum and shrivelled develop pulsing beetle. जो पल्स क्रॉप होती है, पल्स क्रॉप है ना, उसमें पोड वगैरह को अफेक्ट कर देता है, पोड को खा जाता है, ठीक है। तो pin head size bore near the septum and shrivel the developing pulse seeds, pulse की सीड को खा जाता है, ऐसा कौन होता है? तो आंसर है पोड फ्लाई। जैसे आपने सुना होगा ना, तूर पोड फ्लाई, तूर pod fly, Melano Agromyza obtusa, उसका नाम सुना होगा आपने, तो इसका करेक्ट आंसर ये है पोड फ्लाई। क्वेश्चन नंबर देखो, ये जो लैंग्वेज है ना, ये क्वेश्चन की लैंग्वेज आजकल एग्जाम में ऐसी आती है, इसलिए मैं आपको जो एग्जाम में लैंग्वेज आती है वही लैंग्वेज की आपको क्वेश्चन लेकर आया हूँ कि जैसी लैंग्वेज अब एग्जाम में पूछी जा रही है, ठीक है, इंसेक्ट के जो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, पैथोलॉजी से जो क्वेश्चन आते हैं, मैं आपको पैथोलॉजी की सीरीज लाऊंगा ना, उसमें जो डिजीज के सिम्टम्स एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, किस तरह से डिजीज को पूछा जाता है। आप डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछते कि ये पेस्ट किसका है, इसका साइंटिफिक नाम क्या है, वो जमाना चला गया। अब थोड़ा नए क्वेश्चन आते हैं, आपको सिम्टम्स दिए जाएंगे, मैनेजमेंट से रिलेटेड कुछ चीज़ें दी जाएंगी वो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन क्या है, which one of the following is not Indian bee, कौन सी भाई इंडियन हनी बी नहीं है ना। एपिस डोरसाटा, ये भाई इंडियन है बिल्कुल, रॉक जिसको हम कहते हैं रॉक भी है। Apis indica, Apis cerana indica, बिल्कुल तो इंडियन ही है, ठीक है, इंडियन भी है। एपिस फ्लोरिया, ये लिटिल बी है, कौन सी है, लिटिल बी है, कौन सी, लिटिल बी। एपिस मेलीफेरा क्या इंडियन है? नहीं, ये इटालियन है, यूरोपियन भी है, कौन सी है भाई, यूरोपियन, कौन सी है, यूरोपियन भी है, कौन सी है, यूरोपियन भी है। Question number thirty, question number thirty, question number thirty है, द लार्जेस्ट बी और rock bee which makes the, है ना, लार्जेस्ट हाइव, सबसे बड़ी लार्जेस्ट रॉक कौन सी होती है? तो आंसर एपिस डोरसाटा। अभी हमने देखा कि एपिस डोरसाटा भाई सबसे बड़ी होती है ना, जिसको हम क्या कहते हैं, रॉक हनी भी कहते हैं, जाइंट हनी भी कहते हैं, कौन सी, एपिस डोरसाटा होती है, जो कि फोरोसियस नेचर की होती है, थोड़ा गुस्सैल प्रकृति की होती है। तो आई होप आपको ये तीस क्वेश्चन समझ आए होंगे, ठीक है दोस्तों। देखो मेरा काम रहता है कि आपको अच्छे से अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड कराना। कभी-कभी वीडियो क्या होता है, ऐसे मैंने कल वीडियो बना ली थी, लेकिन इसको कंप्रेस करना, फिर इसको अपलोड करना, थंबनेल बनाना, सारे काम मैं अकेला ही करता हूँ, तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है, इसलिए जो है ना अपलोड नहीं हो पाई, इसलिए आज अपलोड हो रही है, ठीक है। कल बना तो मैंने ली थी कि भाई नेक्स्ट डे हमको सीरीज डालना है, लेकिन काम इतने सारे होते हैं तो रात में बनाई जाती है, फिर उसको कंप्रेस करना, फिर उसको अपलोड करना, थंबनेल बनाना, थोड़ा डिफिकल्ट वर्क हो जाता है एक ही पर्सन को लाइव क्लासेस लेना, तो इसलिए कभी-कभी टाइम इसलिए तो मेरी कोशिश तो रहता है कि मैं आपको डेली से अच्छे से अच्छे क्वेश्चन दूँ, मेरे प्रयास पूरे करूँगा मैं, ठीक है ना, ठीक है। आई होप आपको सारी चीज़ समझ आई होगी अच्छे से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू।